Hello friends, myself Praveen Yadav from Uttar Pradesh University of Medical Science Saifai Etawah. जैसा आपको पता है कि हम upums में पढ़ रहे हैं और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म इतना लेट क्यों हो रहा है, क्या वह रीज़न है कि जिसके कारण एप्लीकेशन फॉर्म लेट हो रहा है और एग्ज़ाम की मैक्सिमम चांस कब है, किस मंथ में एग्ज़ाम होगा, क्या एग्ज़ाम जनवरी में भी जा सकता है। तो इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे जो है एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में और कौन सी बुक आप पढ़ें तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और जो अदर फेक फेक बुक्स बहुत सी हैं जो है, जो कुछ स्टूडेंट भेज रहे हैं संयुक्त paramedical नाम से, अलग-अलग बुक्स हैं, अलग-अलग पता नहीं क्या चल रहा है मार्केट में, तो ये सारी बुकें फेक हैं, कोई एथेंटिक बुक नहीं है जो है, ये ऐसे ही सारे लिख दिए गए हैं मार्केट में, आप जान ही रहे हैं कितना क्या होता है। तो आप लोग जो बुक फॉलो करें वो NCERT follow करें और नीट के previous year question PYQ को फॉलो करें। अगर आप NCERT follow कर रहे हैं बायो में तो आप 100% NCERT follow करें, ऑर्गेनिक में भी आप NCERT follow करें, इनऑर्गेनिक में भी आप NCERT follow करें। फिजिकल में आप वीडियो देख सकते हैं जो उसके क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, फार्मूला फिजिकल के आपको 100% आपको रटा होना चाहिए, फिजिक्स के फार्मूले आपको पता होने चाहिए। फिजिक्स के आप नीट के सिंपल क्वेश्चन सॉल्व करिए, ज़्यादा क्वेश्चन हार्ड मत सॉल्व करिए। जो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है फिजिक्स के उसको आप सॉल्व करिए। केमिस्ट्री में भी ज़्यादा फिजिकल के टफ क्वेश्चन ना सॉल्व करिए, थ्योरी बेस्ड सॉल्व करिए, थोड़ा सा न्यूमेरिकल सॉल्व कर लीजिए। जो देखिए डायरेक्ट सीधा फार्मूला से अप्लाई होने पे आ रहा है, फार्मूला आपको फिजिक्स में पता होना चाहिए, केमिस्ट्री में फिजिकल के फार्मूले पते होने चाहिए। नेम्ड रिएक्शन आपको पूरा का पूरा नेम्ड रिएक्शन याद होना चाहिए जो है, क्योंकि नेम्ड रिएक्शन से हर साल दो क्वेश्चन पूछते हैं। नेम्ड रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो है। और इनऑर्गेनिक में आपको जो है पीरियाडिक टेबल से दो से तीन क्वेश्चन पूछते हैं, पीरियाडिक टेबल भी आपको पूरा अच्छे से याद होना चाहिए। और बुक आप NCERT follow करिए, इधर उधर की ज़्यादा बुकें फॉलो ना करिए। हम एक NCR series चला रहे हैं, NCERT Complete Revision series, जो कि पहले हम ट्वेल्थ का पोर्शन ख़त्म कर रहे हैं, इसके बाद इलेवंथ का ख़त्म करेंगे। तो ये सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो स्टूडेंट देखना चाहते हैं वहाँ देख सकते हैं, क्योंकि उसमें हम 2019, 2020, 2018, क्योंकि 2019 में हमने cpnet का एग्ज़ाम दिया था, तो 2019 के क्वेश्चंस हम आपको बीच-बीच में बताते चले जा रहे हैं कि ये क्वेश्चन ये पूछा था 2019 में, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चंस तो याद हैं। और 2020 के भी क्वेश्चंस हम बीच-बीच में बता दे रहे हैं और 2018 के भी क्वेश्चंस बता दे रहे हैं। तो इससे आपको previous year question का एक आइडिया मिल जाएगा कि ऐसे क्वेश्चन पूछता है। जैसे पूछा था उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पक्षी कौन है, ये 2018 में भी क्वेश्चन पूछा था और ये 2020 में भी क्वेश्चन पूछा। तो ऐसे क्वेश्चंस इसमें पूछ लेते हैं जो है।
और जैसे 2019 में एक क्वेश्चन पूछा था कि एंगस्ट्रॉम जो होता है एंगस्ट्रॉन, तो इसकी पूछ लिया था, यूनिट पूछ लिया था, तो ऐसे सिंपल भी क्वेश्चन आ सकते हैं और क्वेश्चन हार्ड भी आ जाते हैं, लेकिन हार्ड क्वेश्चन ज़्यादा नहीं रहते हैं, दो तीन क्वेश्चन रहता है, आपका आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप Physics में जो है पंद्रह क्वेश्चन कर ले रहे हैं, केमिस्ट्री में पंद्रह क्वेश्चन कर दे रहे हैं और बायो में तीस क्वेश्चन आप आराम से कर लेंगे। अगर आप NCERT को फॉलो कर रहे हैं, हम गारंटी लेते हैं आप NCERT पढ़ रहे हैं तो आप जो, जो है बत्तीस से तैंतीस क्वेश्चन तक हो सकते हैं चौंतीस क्वेश्चन में। तो आप जो है तीस, पंद्रह, पंद्रह, तीस, साठ क्वेश्चन आपके हो जा रहे हैं, तो आपको यहाँ रैंक जो है आपकी कम से कम दो सौ से ढाई सौ अंदर तक रैंक आपकी आराम से आ जाएगी जो है। यहाँ पे आप जो है अगर साठ क्वेश्चंस कर दे रहे हैं हंड्रेड क्वेश्चन में, कोई निगेटिव मार्किंग है नहीं, तो आप अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। NCR series जो स्टूडेंट नहीं देख रहे हैं उसको देख लें, क्योंकि उसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बीच बीच में बता दे रहे हैं। ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था, ये 2020 में पूछा गया था और 2018 में पूछा गया था। तो हम जान लेते हैं नोटिस में क्या है जिसके कारण एग्ज़ाम जो है इतना लेट होगा। नोटिस हम देख लेते हैं। ये नोटिस निकली थी जो है दिसंबर दिनांक 25 नवंबर 2021, 25 नवंबर की ये नोटिस है। Uttar Pradesh university of medical science Saifai Etawah, formerly UP rural, पहले ये यूपी आरएमएस के भी नाम से, आर I am RIMS के नाम से भी जाना जाता था। और सेवा में इसमें लिखा है कि विषय है paramedical विज्ञान संकालय BPT second year B R I T, B R I T, B M L T और B opto second year, third year, fourth year के एग्ज़ाम जो हैं इनके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है। जब ये एग्ज़ाम हो जाएंगे, जब हम लोग के ये जो इंटरनल एग्ज़ाम जो चल रहे हैं, मतलब फाइनल एग्ज़ाम जब ये हो जाएंगे, जो अंदर एग्ज़ाम हो रहे हैं, जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, इनके एग्ज़ाम होने के बाद ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म आएगा। जी आप ध्यान दे लीजिए, जब हम लोग के एग्ज़ाम अंदर के जो होते हैं, जब ये हो जाएंगे, ईयरली एग्ज़ाम होता है यहाँ पे, आपको पता है कि मेडिकल फील्ड में ईयरली एग्ज़ाम होता है, बी फार्मा में सेमेस्टर होता है। और तो इसमें लिखा, महोदय कृपया उपरोक्त विषय संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। आपको अवगत कराना है कि सत्र 2020-2021 की paramedical विज्ञान संकाय BPT, BMLT, BOT, BRIT द्वितीय, तृतीय एवं बीपीटी चतुर्थ वर्ष की मुख्य परीक्षा दिनांक दिसंबर, मतलब परीक्षा जो है ये दिसंबर में होनी है। दिसंबर में कब होनी है? 2021 के तृतीय सप्ताह में होना प्रस्तावित है। मतलब जो हम लोग का एग्ज़ाम है ये थर्ड वीक ऑफ दिसंबर में होना है। तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म cpnet का आएगा वो लगभग 25 दिसंबर तक आएगा। आप cpnet का जो कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं उनके लिए जो डेट लगभग अप्रॉक्स है वो 25 दिसंबर है। 25 दिसंबर के बाद ही लगभग cpnet का एप्लीकेशन फॉर्म आएगा। तो आपके पास पर्याप्त समय है प्रिपरेशन करने की। आप प्रिपरेशन आप अच्छे से करिए। अगर कोई डाउट्स हो रहा है क्वेश्चंस में, अगर Physics में डाउट्स हो रहा है खासकर, या केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स में डाउट हो रहा फिजिकल के, तो आप उसका स्क्रीनशॉट Instagram पे भेज सकते हैं। इसका Instagram लिंक हमारा जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से अपने डाउट्स सॉल्व कर सकते हैं। कोर्स, हर कोर्स अच्छा नहीं होता है हर जगह पे, हालांकि सब कोर्स अच्छे हैं, लेकिन गवर्नमेंट के हिसाब से अगर देखा जाए तो हर कोर्स में वैकेंसी नहीं निकलती है। अगर कोर्स से रिलेटेड कोई डाउट्स हो रहा, कौन सा कोर्स लें कौन सा कोर्स नहीं लें, क्योंकि जैसे जो कोर्स आया हुआ है B S L P course Atal Bihari Vajpayee medical university में आया है, ये नया कोर्स है, ये अभी कोर्स बहुत ही नया कोर्स है, इसकी कोई डिमांड नहीं है। तो मैक्सिमम स्टूडेंट जो B S L P course करना चाह रहे हैं, B S L P course के बारे में थोड़ा आप एक बार और एनालिसिस कर लीजिए, B S L P course कैसा है, क्योंकि अब वैकेंसी इसकी बहुत ही कम निकलती है, वैकेंसी ना के बराबर निकलती है जो है। तो अगर गवर्नमेंट के हिसाब से अगर देख रहे हैं तो आप वो कोर्स करिए जिसमें गवर्नमेंट वैकेंसीज निकलती हों, तो इससे आपको काफ़ी जो है फ़ायदा हो जाएगा। और फिर प्रिपरेशन आप कंटिन्यू अपना करते रहें, ज़्यादा न्यूमेरिकल्स के ऊपर ध्यान ना दें, थ्योरी पे विशेष फोकस करें और इसके बाद नीट के ही क्वेश्चंस लगाएं, previous year question, simple question लगाएं, ज़्यादा टफ क्वेश्चन ना लगाएं। और बाकी इधर उधर की फेक बुक से बचें, क्योंकि उससे क्वेश्चन ना आने वाले हैं। हालांकि उस पर भले ही कुछ लिख दिया गया है ऊपर से upums, लेकिन उससे एक भी क्वेश्चन आने वाले नहीं है, क्योंकि हमने बुक की एनालिसिस कर ली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।